गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं नुसरत बानो, शासकीय पूर्व माध्यमिक शाला नकटा, संकुल मंदिर हसौद, विकासखंड आरंग से। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छठवीं के गणित में अध्याय पंद्रह रेखा गणितीय रचनाएँ का भाग दो। बच्चों, इससे पहले हमने रेखा गणित के बारे में पढ़ा है, भाग एक पढ़ा हमने। रेखा गणित क्या होती है? ज्यामितीय रेखा गणित गणित की तीन विशाल शाखाओं में से एक है। इसमें बिंदुओं, रेखाओं, तलों और ठोस चीजों के गुण, स्वभाव, मापन और उनके अंतरिक्ष में सापेक्षिक स्थिति का अध्ययन किया जाता है। रेखा गणित आकृतियों और विशेषताओं के बारे में गणित होती है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे रेखा गणित में किसी दी गई रेखा से निश्चित दूरी पर समानांतर रेखा खींचना। मान लीजिए ए बी रेखा से 6 सेंटीमीटर दूरी पर हमें एक रेखा खींचनी है, ठीक है? तो हम सबसे पहले लिखेंगे रचना के पद। पहला चरण हमारा होगा ए बी रेखा खींचिए। देख रहे हैं चित्र में हमने ए बी एक रेखा खींचा हुआ है। उसके बाद रचना के पद दो में देखिए, सेट स्क्वायर और स्केल का प्रयोग कर ए बी पर एक लंब खींचिए। चित्र में आपने देख रहे हैं हम ए बी पर हमने एक लंब खींचा हुआ है। रचना के पद नंबर तीन, पी क्यू पर कोई बिंदु आर इस प्रकार लीजिए कि क्यू का आर की दूरी 6 सेंटीमीटर हो। चित्र में देखिए आपको दिख रहा है साफ साफ, ठीक है। रचना के पद नंबर चार, सेट स्क्वायर की सहायता से आर पर लंब आर एस खींचिए। आर एस ही ए बी के समानांतर होगी तथा ए बी से 6 सेंटीमीटर की दूरी पर होगी। बच्चों चित्र में दिख रहा है आपको, इसी तरह से आपको रचना करते जाना है। बच्चों दूसरा हमारा है प्रकार की सहायता से अलग-अलग नाप के कोण बनाना। पहला पद देखिए रचना के पद में किसी भी त्रिज्या का एक हमें वृत्त बनाना है। चित्र में आप देख रहे हैं किसी भी त्रिज्या का एक वृत्त खींचकर उसके केंद्र को चिन्हित कीजिए। यहाँ पर देखिए हमने इसके केंद्र को ओ से चिन्हित किया हुआ है। दूसरा देखिए, वृत्त पर कोई बिंदु ए लीजिए। ए पर प्रकार को रखकर जिस त्रिज्या का आपने वृत्त बनाया है उसी त्रिज्या का आप एक चाप वृत्त पर काटिए। चित्र में आप देख रहे हैं हमने एक चाप काटा हुआ है। तीसरा देखिए, जिस बिंदु पर चाप कटा है उस बिंदु पर प्रकार को रखकर उसी त्रिज्या का चाप पुनः काटिए। वृत्त पर चाप काटने की इस प्रक्रिया को आप दोहराइए। आप पाते हैं कि किसी भी वृत्त में समान माप के छह कोण बराबर कटते हैं। ठीक है बच्चों, बच्चों, अब हम बात करते हैं कोण की समद्विभाजक खींचना। किसी भी कोण का हमें समद्विभाजक खींचना है तो हम किस तरह से खींचेंगे? पहला देखिए, हम सबसे पहले कोण ABC बनाएँगे। चित्र में आप देख रहे हैं कोण ABC मैंने बनाया हुआ है। दूसरा देखिए, कोण ABC के बिंदु B को केंद्र मानकर एक चाप इस प्रकार काटिए कि वह AB को D बिंदु पर काटे तथा BC को E बिंदु पर काटे। ध्यान रहे कि चाप ना बहुत छोटी हो ना बहुत बड़ी। चित्र में आप देख रहे हैं हमने ABC एक कोण है, AB पर हमने D बिंदु पर चाप काटा है। उसी तरह से बी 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 सी पर हमने E बिंदु पर चाप काटा हुआ है। इसी तरह आप भी इस प्रक्रिया को दोहराएँगे। बच्चों, तीसरा पद है आपका डी को केंद्र मानकर एक चाप पुनः बनाइए। उसी त्रिज्या का चाप ई से इस प्रकार बनाइए कि दोनों चाप एक दूसरे को आर पर काटे। चित्र में देखिए, डी को केंद्र मानकर आर पर चाप काटा हमने, फिर ई को केंद्र मानकर आर पर चाप काटा। जो दोनों एक दूसरे को काट रहे हैं, देख रहे हैं आप लोग, हमने क्रॉस का निशान बनाया हुआ चित्र में। तो ये कहाँ पर काट रहे हैं एक दूसरे को? आर बिंदु पर काट रहे हैं। अगला पद देखिए बच्चों, बी को आर से मिलाते हुए आगे बढ़ाइए। चित्र में आप देख रहे हैं हमने बी को डॉट्स डॉट्स करके आर तक मिलाया हुआ है। अगला पद है आपका रेखा बी आर ही कोण ए बी का समद्विभाजी होगा, अर्थात बी आर जो रेखा है वो कोण ए बी सी को समद्विभाजित करेगा। बच्चों, अब हम बात करते हैं दिए गए कोण के बराबर कोण की रचना करना। ठीक है बच्चों, रचना के पद, पहला पद देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं कोण ए ओ बी आपको दिया गया है, हमें इसके बराबर में एक दूसरा कोण खींचना है। ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक कोण ए ओ बी ले लेंगे। ठीक है, इसे के बराबर में देखिए, साइड में देखिए आपको क्यू पी हमने एक रेखा खींचा हुआ है। ठीक है बच्चों, तो इसी तरह से आप स्केल की सहायता से क्यू पी एक रेखा खींचेंगे। रचना के पद नंबर दो में देखिए आप, प्रकार को थोड़ा सा फैलाकर ओ बिंदु पर रखिए तथा इस प्रकार का चाप काटिए जो ओ ए को आर पर तथा ओ बी को एस पर काटे। चित्र में आप देख रहे हैं हमने चाप काटा हुआ है जो ओ ए को आर पर काट रहा है तथा ओ बी को एस पर काट रहा है। रचना के पद नंबर तीन में देखिए, इसी नाप का चाप आपको क्यू बिंदु पर प्रकार रखकर काटना है। चित्र में देखिए रेखा क्यू पी पर हमने एक चाप काटा है जो क्यू पी को टी पर काट रहा है। दिख रहा है चित्र में आपको बच्चों, क्यू पी को टी पर काट रहा है। इसी तरह से रचना के पद नंबर चार में देखिए, प्रकार को आर पर रखकर एस तक फैलाइए एवं उसी माप का चाप टी पर रखकर टी यू काटिए और यू प्राप्त कीजिए। यहाँ पर देख रहे हैं आप, हमने एक चाप और काटा है जो यू पर कट रहा है। रचना के पद नंबर पांच, क्यू वी को मिलाते हुए आर तक बढ़ाइए। आप यहाँ पे देखते हैं कि कोण पी क्यू वी बराबर है कोण ए ओ बी की, इसे आप नाप कर भी देख सकते हैं। तो क्या होंगे, दोनों कोण आपको बराबर मिलेंगे। इसी तरह आप अलग-अलग माप के कोण की रचना कर सकते हैं और इसी तरह आप अलग-अलग माप के कोण बना सकते हैं और उसके समान दूसरा कोण भी आप बना सकते हैं। बच्चों, इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने इस, इससे संबंधित कुछ गृह कार्य आपको दिया है। देखिए यहाँ पर गृह कार्य देखिए, पहला है आपका प्रकार व स्केल की सहायता से निम्नलिखित कोण बनाइए। एक नंबर में देखिए क्या है, नब्बे अंश का है, दूसरा है आपका 120 अंश, तीसरा है आपका 150 अंश। गृह कार्य नंबर दो, बावन अंश का कोण बनाकर उसको समद्विभाजित कीजिए या खींचिए, अर्थात हमें बावन अंश का कोण बनाना है और उसको समद्विभाजित करना है। प्रश्न नंबर तीसरा देखिए, 170 अंश का कोण बनाकर इसको समद्विभाजित कीजिए, जैसा कि अभी हमने रचना किया होता। बच्चों, आशा है आपको आज की क्लास समझ में आई होगी और आप लोग गृह कार्य करेंगे। धन्यवाद।